बाहुबली माफिया अतीक एहमद के दफ्तर में आज पुलिस एवं स्टीएफ की चापे मारी के दौरान बड़ी मात्रा में हतियारों का जखीरा एवं भारी मात्रा में नोट बरामद हुए है। इसके साथ जिंदा कार्टूस और मैगजीन बरामद की गई है। जानकारी के मताबिक मंगलवार को अतीक के कार्याले पर पुलिस का सर्च ऑप्रेशन चलाया गया। इस दौरान पुलिस कमिशनर रमित शर्मा भी तीम के साथ मौजूद रहे। कार्याले के अंदर सर्च अभियान चलाया जा रहा था। इस दौरान 11 पिस्टल और करोरो रुपिय कैश मिले है। साथ ही नोट गिनने की मशीन भी बरामद हुई है जिससे पुलिस कर्मी नोट गिन रहे थे। कर्षा हुई है।